बात करते हैं ET Now Swadesh की एक्सक्लूसिव खबर की। Reliance Capital के अधिग्रहण की रेस में Hinduja सबसे आगे आया है। Hinduja ने बिड में बदलाव करते हुए रकम को दस हजार करोड़ कर दिया है। पूरी जानकारी और इसके मायने समझते हैं, हमारे साथ हमारे सहयोगी अनुराग शाह जुड़ गए हैं। अनुराग, बड़ी खबर है और साथ ही यहाँ पर Reliance Capital के अधिग्रहण की रेस में कई सारे बड़े नाम शामिल थे। अब इस वक्त Hinduja की तरफ से आ, कह सकते हैं एक बड़ा टेक आगे आता हुआ और Hinduja इस दौड़ में आगे हैं। क्या अपडेट्स है हमारे पास?
Reliance Capital के अधिग्रहण में एक और नया ट्विस्ट आया है। इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग के अंतर्गत जो प्रक्रिया चल रही है Reliance Capital के अधिग्रहण में, वहां पर अब एक बार फिर Hinduja ग्रुप ने बड़ी बोली लगाई है और सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ये जो नई बोली है वो दस हजार करोड़ की है। बुधवार तक जो प्रोसीडिंग हुई थी वहां पर Torrent Group की सबसे बड़ी बोली थी जो आठ हजार छह सौ करोड़ की थी, लेकिन अब जो है Hinduja ग्रुप ने अपनी बोली को रिवाइज किया है और नई बोली जो है वो दस हजार करोड़ रुपए की दी है। इसमें हमें जो सूत्रों से जानकारी मिली है उसके मुताबिक नौ हज़ार करोड़ रुपए का अपफ्रंट कैश होगा, जो कि Torrent Group का जो अपफ्रंट कैश था चार हज़ार करोड़ रुपए उससे काफी ज्यादा है। तो अब जो है छब्बीस दिसंबर को को लेंडर्स की मीटिंग होगी जो रिजोल्यूशन प्लान पर डिसीजन लेंगे। इससे पहले हमने देखा है कि नवंबर में जब प्रक्रिया शुरू हुई थी तो लिक्विडेशन से भी साठ साठ से सत्तर परसेंट कम जो है राशि ऑफर की गई थी, लेकिन फिर उसके बाद जो है प्रक्रिया को वापस दूसरे राउंड में ले, ले जाया गया। तो पहले राउंड में जो है वो Hinduja ग्रुप लीड कर रहा था, लेकिन दूसरे और तीसरे राउंड की बिडिंग में Torrent Group लीड कर रहा था और अब जो है एक बार फिर जो है Hinduja ग्रुप ने सबसे बड़ी बोली लगाई है Reliance Capital को खरीदने की। और हमें देखना होगा कि अब छब्बीस दिसंबर को जो लेंडर्स की मीटिंग होती है उसमें किस तरह का आगे की प्रक्रिया निकल के आती है।
चलिए, तो छब्बीस दिसंबर को लेंडर्स की जो मीटिंग होगी उसका इंतजार होगा और Hinduja का क्या Reliance Capital होगा या नहीं, इसका फैसला निकल कर आएगा। अधिग्रहण की रेस में इस वक्त तो Hinduja सबसे आगे निकल कर आया। बिड में संशोधन करके उन्होंने रकम जो है दस हजार करोड़ की है। आ,